तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deva Siloniya और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई YouTube video लेकर आया हूँ। आज की video में आप लोगों को बताऊंगा कि आप premiere pro के अंदर अपनी video को export कैसे कर सकते हो, क्योंकि premiere pro के अंदर बहुत सारे लोग video बना लेते हैं और उस, उसके बाद उनको export करने में कई बार दिक्कत आती है। तो आज मैं इस video के थ्रू आपकी वो सारी दिक्कतें दूर करने की कोशिश करूंगा। तो video को शुरू से आखिर तक पूरा देखें ताकि आपसे कोई स्टेप ना छूटे, तो इसलिए video को पूरा देखें। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं और चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, जहां पे मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो दोस्तों अभी हम मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गए हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको video export करनी है। सबसे पहले तो आपको adobe premiere pro open करना है अपना, जो भी मतलब आपको video एडिट करनी है इसके अंदर। तो मैं हमेशा ही बोलता हूँ कि जब premiere pro आप यूज़ करो तो अपनी बाकी की सारी एप्लीकेशंस को बंद कर दो, क्योंकि तभी आपका premiere pro अच्छे से काम करेगा, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा सॉफ्टवेयर है और हम इसे अपने छोटे लैपटॉप्स में चलाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि कई बार ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। जब मेरे लैपटॉप की बारह जी बी की रैम है, उसके बाद भी इसके अंदर टाइम लगता है इसको ओपन होने में। तो आपका अगर कोई भी लैपटॉप है, अगर उसके अंदर ग्राफिक्स, इसमें ग्राफिक्स कार्ड भी अगर वो नहीं है तो भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, और इसमें है ग्राफिक्स कार्ड तब उस इतना टाइम लगा है। तो ये ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, आपको न्यू प्रोजेक्ट्स में जाना है अगर आपका कोई नया प्रोजेक्ट है तो, या अगर आपका ऑलरेडी प्रोजेक्ट है कोई, उसमें आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है और उस जो भी आपकी video है वो आपको ओपन कर लेनी है। मान लो ये अभी मेरी ये video थी क्रॉप इन premiere pro, ये video मैंने एडिट की थी और ये मैंने अपलोड भी कर रखी है। तो आपको अपना वो प्रोजेक्ट ओपन करना है या आपको कोई नया प्रोजेक्ट जो भी आपको लेना है वो ओपन कर लेना है। अब ये देख लो कि कितना टाइम इसमें लग रहा है इस video को ओपन करने में। जैसे ये video आपकी ओपन हो जाएगी ना, उसके बाद आप जैसे video एडिट कर लोगे, सारा कंप्लीट जो भी इन्फॉर्मेशन है वो सब सारी चीज़ें आप इसके अंदर एडिट कर लोगे। अब मैं आपको एडिट करने के बाद ही बताता हूँ कि उसके बाद आपको इसके अंदर क्या क्या काम करना है जिससे कि आपका export हो जाएगा। कुछ नहीं करना, सिंपली आपको बस एक चीज़ ध्यान रखिए, जो आपका ये पॉइंटर है इसमें यहाँ की चीज़ें सेलेक्ट हों। इसके अलावा अगर कहीं और की चीज़ें आपकी सिलेक्टेड रहेंगी तो आपका यहाँ पे जैसे आप फाइल में जाना है आपको export करने के लिए, सीधा सीधा मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद यहाँ नीचे आपका export का ऑप्शन आ रहा है। अभी ये आपका यहाँ पे मीडिया, ई एल डी और ये सारी चीज़ें आ रही हैं, लेकिन अगर आप कुछ और चीज़ सेलेक्ट कर लोगे, जैसे यहाँ पे आपने कुछ और सेलेक्ट कर रखा है, तो उस कंडीशन में हो सकता है आपका ये ऑप्शन शो ही ना करे। जैसे ये यहाँ पे अभी एक शो नहीं कर रहे हैं ऑप्शन, क्योंकि आपने ये वाला एरिया आपका सेलेक्ट नहीं कर रखा है। तो आपको ये ध्यान रखना है जिस टाइम जिस टाइम आप export करोगे तो आपका ये वाला एरिया आपको अपना सेलेक्ट करके रखना है, जिससे कि आपकी video export हो जाएगी। अभी आप ट्राई करोगे मे बी एरर आ जाए, लेकिन जब आप इसको अभी देखो कुछ भी ओपन नहीं हुआ, ठीक है। आपको क्या करना है, फाइल में जाके जब आप इसको ऐसे export करोगे तो नहीं होगा ओपन। जैसे अभी मैंने क्लिक किया था नहीं हुआ ओपन। और आपको क्या करना है, आपको ये वाला एरिया आपका सेलेक्ट करना है। जब आपका ये वाला एरिया सेलेक्ट हो गया उसके बाद आपको यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है। अब देखना आपके ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, ये आ गई। अब आपको जाना है मीडिया पे। अब जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका यहाँ से export वाला जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। अभी आपका export वाला आ गया है। अब कई बार क्या होता है कि जो ये आपका ये वाला जो पॉपअप खुला है ये आपका ऐसे होता है नीचे की तरफ, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आपको export दिखाई नहीं देता है। तो आपको क्या करना है, इसको ऊपर कर लेना है और अगर आपकी स्क्रीन पे नहीं आ रहा है तो इसको यहाँ से आप थोड़ा सा छोटा कर लोगे तो भी ये ऊपर आ जाएगा। लेकिन अभी आप इसको ऊपर कर लो जिससे कि आपके ये वाले जो ऑप्शन है export के ये आपके आ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ से अपना जो भी video का नाम है एडिट करना है वो आप यहाँ से अपना कर सकते हो। उसको आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे तो जहाँ पे भी ये video जानी है वो आपका फोल्डर भी आ जाएगा। यहाँ से आपको जिस भी फोल्डर के अंदर ये डालनी है तो आप यहाँ से उसके अंदर डाल सकते हो। और उसके बाद जब ये आपकी video ऐसे हो जाएगी उसके बाद आपको यहाँ से अपना क्वालिटी सिलेक्ट करनी है कि जैसे यहाँ पे फिफ-, फाइव सिक्स सेवन एम बी की अभी ये video दिखा रही है तो आपको यहाँ से अपनी क्वालिटी सेट करनी है कि आपको ये video इस पर बहुत सारी हैं कि आपको अगर Twitter पे डालनी है, साइज़ क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आती हैं। तो यहाँ पे मैंने देखा नीचे की तरफ यूट्यूब पे आपको किस, किस एफ पी एस पे आपको ये video अपलोड करनी है, मतलब कितने पिक्सल्स पे अपलोड करनी है, वन टेन एट्टी पी पे, सिक्स टू वन सिक्स पी पे या फिर फोर के अल्ट्रा, जो भी आपको export करनी है आपको उसमें सेलेक्ट करना है। ठीक है, जब ये फोर नाइन एट्टी में कम हो गई, अब मैं इसको टेन एट्टी पी में करूँगा तो देखो मेरा यहाँ पे साइज़ बढ़ गया। तो आपको उसके बाद इस पर export पे क्लिक करना है। जैसे आप export पे क्लिक करोगे तो पहले ही आपकी video, कई बार क्या होता है कि video पहले रेंडर होती है, जो आपकी ऑडियो क्वालिटी है जो उसके साथ आपने कोई बाहर से ऑडियो सेलेक्ट की है, पहले एक बार वो आपका दो तीन मिनट का यहाँ पे चलेगा और उसके बाद जब आपका ये यहाँ पे, यहाँ पे एक दो मिनट का वो चलेगा, जब जैसे ही ऑडियो आपकी रेंडर हो जाएगी उसके बाद आपका ये video एनकोडिंग होनी शुरू हो जाएगी और आपकी video उसके बाद export हो जाएगी। और export होने के बाद फिर आपकी, आप यूज़ कर सकते हो video के जहाँ पे भी आपको यूज़ करनी है। तो ये तरीका है आपका export करने का। अब ये मेरी video ऑलरेडी एक्सपोर्टेड है तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, आपको मेनली बस यही ध्यान रखना है कि आप जिस टाइम export करोगे तो आपका ये वाली एरिया, ये वाला एरिया सिलेक्टेड होना चाहिए। कोई और एरिया अगर आप सेलेक्ट करोगे तो आपकी export नहीं होगी। आई होप आप लोगों को ये video पसंद आई होगी और अगर video सच में पसंद आई तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं। और अगर आपका कोई सुझाव है या आपको कोई video चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपकी पूरी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे और आपके लिए एक स्पेशल video बनाएंगे ताकि आपके साथ साथ और लोगों की भी सहायता हो जाए। तो मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।